नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की अकेर एलसी सिरप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, अकेर एलसी सिरप को कैसे लेना चाहिए और अकेर एलसी सिरप की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहां भी डिस्कस करेंगे की अकेर एलसी सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अकेर-LC सिरप के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है। अकेर-LC सिरप के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन लिवोसित्रिजीन और मॉन्टेलुकास्ट होता है। लिवोसित्रिजीन एक एंटिहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है, जिसका उप्योग सर्दी जुखाम नजला और एलरजी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है। और मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की वज़े से होने वाले लक्षणों जैसे सांस फूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है। अकैर एलसी सिरप का उप्योग बच्चों में अस्थमा होने पर सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों को ठीक करने के लिए अकैर एलसी सिरप का उप्योग किया जाता है। सर्दी जुखाम एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, नाक का बंध होना, आंखो से पानी आना, आख, नाक या गले में खुझली होना, छींग आना और शरीर पर कहीं खुझली होने पर आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए अकैर एलसी सिरप का उप्योग किया जाता है। तो ज्यादा तर बच्चों में अकेर एलसी सिरप की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की अकेर एलसी सिरप को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। अकेर एलसी सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। अकेर एलसी सिरप को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। अकेर एलसी सिरप की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको अकेर एलसी सिरप को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि अकेर एलसी सिरप को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में अकेर एलसी सिरप को लेने के बाद ज्यादा नींड नहीं आती है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को अकेर LC सिरप को लेने के बाद नींद अधिक आती है, तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए, और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है. तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं.